नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष मसीह, स्वागत है हमारे चैनल Knowledge Sathi में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं blood collection के बारे में कि अडल्ट में blood collection कैसे करते हैं और हमें किन-किन बातों का ध्यान देना चाहिए। हमें प्रोसीजर करने से पहले हमेशा पेशेंट की आइडेंटिफाई करना चाहिए ताकि उसकी रिपोर्ट अदला बदली या कोई डायग्नोस में गड़बड़ ना हो। प्रोसीजर करने से पहले हैंड वॉश करें और ग्लव्स का यूज हमेशा करें। कलेक्शन करने से पहले जिस एरिया में आप कलेक्शन लेंगे उस एरिया को अल्कोहल स्वैब से अच्छे से क्लीन करें और सैंपल कलेक्शन ट्रे को पहले से ही रेडी करके रखें। सैंपल कलेक्शन ट्रे में alcohol swab, tourniquet, blood collection vials, micropore और सिरिंजेस होना चाहिए। निडल को प्रिक करने से पहले यह ध्यान दीजिए उसको डीप प्रिक ना करें और हमेशा उसको 30-40 डिग्री एंगल में ही आप उसे प्रिक करें। इसे पंचर होने के वेन को चांसेस कम हो जाते हैं। सैंपल कलेक्शन के कुछ कॉमन मेथड हैं, जैसे डायरेक्ट सिरिंज से हम सैंपल कलेक्शन करते हैं, न्यू कैनुलेशन करते वक्त सैंपल कलेक्शन हम करते हैं, स्कैल्प पिन या बटरफ्लाई जिसे कहते हैं उससे करते हैं और सेंट्रल लाइन से हम blood collection करते हैं। और कॉमन जो यूज करते हैं वो है वैक्यूटेनर से हम करते हैं। अगर ये video आपको पसंद आई हो, लाइक और शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।